पहला इंट्रिव्यो दीसरा इंट्रिव्यो चुनावी सीजन में सबसे पहला और सबसे बड़ा इंट्रिव्यो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने किसी को दिया तो न्यूज एटीन को दिया न्यूज एटीन के ग्रुप एडिटर इन चीफ राहुल जोशी, न्यूज एटीन कन्नर के एडिटर हरी प्रसार और न्यूज एटीन लोकमत के विलास बड़े के सवालों का जवाब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से दिया वो आज एक बार भेर से आपको ज जबाब दिया. पीम मोधी के तीन इंटर्व्यू एक साथ विरासा टैक्स पर क्या बोले पीम मोधी? भारतिये जनरता पार्टी क्या करेगी हमारे मेनिफेस्टों में साफ हमने लिख करके लाएव है. अब उन्हों है कही सगूपा छोड़ दिया तो मैं भी जनर्र देके गूंगा. ये सवाल आपके मन में कैसे आजाता है? पीम मोधी के तीन इंटरव्यू एक साथ. नैशनल एक्सरे पर क्या बोले पीम मोधी? पीम मोधी करें देखेंगे कि किस जाती और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कितनी इंस्टिटूशन में भागेदारी है और उसके बेसिस पर हम इस पूरे सिस्टम को रीडिस्ट्रिब्यूट करेंगे. इसको आप कैसे दिखते है? सबसे पहले तो इस देश में जो लोग अपने अप्मु राजनिती के एक्षपर्ट मानते हैं, जो लोग देश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं, सबसे पहले उनका दाइक्व हैं, कि वो ऐसे लोगों को पूछे कि जीस परिस्टित्यों का वर्ण आप कर रहे हो, अगर यह सही है, तो सब्सक्राइब तो आपने राज किया भई, यह मुसीबत के जन्म दाता है आपको, और आपने अब तक कि यह बरबादी लाए ही कियो हैं, पहले उनका जबाप मांगो भई तेरा मही को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी बिहार के दौरे पर थे, और यहीं पर पटना में पीएम मोदी ने नियूज 18 इंडिया को दूसरा बड़ा इंटरव्यू दिया, इस वाकिंग इंटरव्यू में पीएम मोदी से अमीश देवन ने जब चार सौ पार के नारे पर सवाल पूछा, तो सुनियो, पीएम मोदी ने क्या कहा? पीएम मोदी के तीन इंटरव्यू एक साथ, चार सो पार पर क्या बोले पीएम मोदी? पार नहीं कि वो कितनी सीटें जीतेंगे और कैसे जीतेंगे? डूसरा मैंने करीपरिम दुस्तान के एक तीन चार राज बाकी है, सभी राज्यों का भ्रहान किया है, और सभी राज्यों के भ्रहान से मैं देख रहा हूं कि आधी है आधी, बड़ी और रॉने से बड़ी वा वाली है विपक्स उन्नीज से चोबीस में विपक्स के नाते भी विफल गया है जो लोग विपक्स के नाते भी विश्पल गए हो उनको इतना बड़े देश का कारवार कौन देगा पीएम मोदी ने तीसरा इंटर्व्यू अपने नामांकर वाले दिन यानि 14 मई कोकाशी में क्रूज पर रुबिका लियाकत को दिया इस इंटर्व्यू में पहली बार पीएम मोदी ने गोधरा और 2002 का जिक्र किया और मुसलिम समुदाय के साथ अपने रिश्टों पर भी बात की पीएम मोदी के तीन इंटर्व्यू एक साथ गोधरा पर क्या बोले पीएम मोदी आज की तारीक में मैं आपको पूरी गंभीरता से और संजीतगी से कह सकते हूं कि ऐसे ऐसे मुसल्मान आगे आते हैं जो आपके लिए जान दे सकते हूं और एक उनका वाक्य है ना दूरी है ना खाई है मोधी हमारा भाई है बढ़ा जोर शोर से ऐसे करते हुए नजर आते हैं बावजूद उसके आप उस धाड़ना को तोड़ने में क्या नाकामियाब रहे हैं कि मोधी मुसल्मानों का नहीं है कि 2002 के बाद मेरी इच्छ भी बहुत खराब हो गई खराब कर दी गई गोद्रा के बाद मैंने सोचा भी जना रियालिटी जाननी चाहिए तो मैंने हमारे एक तीस कारकरताओं का जुआओं का एक ट्रेनिंग केंप किया और उनको सर्वे करना सिखाया मैंने सर्वे मतलब वो अ मनें में पृष्ण करके जगा है वह मानेग च्वग में शाम को लोग कहना ख़ो लोग काई जाते हां वहां दीन में जो बिजनेस है और खरीद्य फटे युंद्य जो खरैसे कंब साती भीड होती है video युदह यूह आप दिवाली में ब réduit होृक दिुदुग घंड से निकल नहीं सकते हैं और हर प्रकार की चीज बिखती है वाद मैंने का मुझे उसी मार्केट में सर्वे कर रहा है महां सर्वे करो तो मैंने लड़कों को वेजा और मैं डेली रिपोर्ट लेता था वो गए पूछते थे कि अब बताएए जुवाली कैसी है नियार दिवाली बात अच्छी है यह मैं बटाई यार डीवाली यह मोधी नम पर्सक्ति अग्दैंश को जलू जफिए बच्चे होता दो हो यह सर दुखली आया तो मेरे कि मेरे मधर कर रहा है से नहीं पहले कभी दुखान पर नहीं आता सो बने महारा सतनु classroom जय जाता था बोले उसकी माई इतनी खुशा है कि मेरे बच्चे सब उनका जीवन बना इस बार मुसल्मान आपको वोट देगा आपको उनके वोट की जाहत है मैं यह मानता हूं कि मेरे देश के लोग मुझे वोट देंगे मैं जिस दिन हिंदू मुसल्मान करूंगा न उद दिन में सारवजनिक जीवन में रहने योगे नहीं रहूंगा और मैं हिंदू मुसल्मान नहीं करूँगा अगर मैं घर देता हूं कि बाद करता हूं 100 परसंट डिलिवरी इसका मतलब हुआ काव में मारो 200 घर है कौन समाज है कौन जाती है कौन धर में नौ उन 200 घर में अगर साथ लावारती है तो उन साथ लाग लोकों को मिलना चाहिए और जब मैं 100 परसंट सेचुरेशन का मतलब होता है वो सच्चा सामा अगले मंदे को मेरा नमर लग जाएगा पीम मोधी के तीन इंटरव्यू एक साथ ज्यादा बच्चों आले बयान पर क्या बोले पीम मोधी स्टेज पर आपने मुसल्मानों का जब जिक्र किया तो घुस पैठिया ज्यादा बच्चा पैदा करने वाला इसकी क्या ज़रूत आनपरी महरानों जी इस ने आपको कहा कि जब बढ़ जाने बच्चों की बात होती तो सिर्ब मुसल्मान का नाम जोड़ देते हैं को मुसल मुसल्मान अलग था ज्यादा बच्चा पैदा करने मेंने मैंने हिंदू कहा है मैंने कहा कि आप उतने बच्चे हो जिसका आप पालानन पालनन कर सको करना पड़े सी स्थिति मत करो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी धुआधार चुनाव प्रचार में व्यस्त है नियूज 18 इंडिया को दिये तीनों इंटरव्यू में पीम मोदी ने पूरे चुनाव की तस्वीर देश के सामने रखती है और जो सवाल पीम मोदी से पूछे जा रहे हैं विपक्ष को उसक का जवाब भी दे दिया है